हलो फ्रैंड विलकम टू जेवी स्टड़ी हब अज की जो हमारी वीडियो है वो है TGT सामाज़िक विज्यान कट ओफ 2021 की तो फ्रैंड आज हम बात करने वाले हैं कि सोशल साइंस की जो हमारी कट ओफ है वो कितने तक चास सकती है और कितनी नंबर वाले हम इसमें पास हो सकते हैं फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल जेवी स्टेडी हप पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके पास में जो बेल आइकन है इसे प्रेस करना बिल्कुल भी न भूले जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल सकें तो फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं सबसे पहले फिजीकली हेंडिकेप्ट जो वर्ग है उसकी मेरिट कितनी नंबर से और कैसे जाएगी तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करेंगे हम बालक वर्ग के नंबर ओफ कुस्चन्स हैं ये तो फ्रेंड्स सत्तर से पिचेतर नंबर के बीच में फिजीकली हेंडिकेप्ट बालक वर्ग की मेरिट जा सकती है चीक है तो फ्रेंड्स बात करते हैं महिला वर्ग की तो महिला वर्ग की बात करें तो 65 से 70 के बीच में 65 से 70 के बीच में सवाल ठीक होने चाहिए इसके बात है फ्रेंड्स स्टी वर्ग की बात करें तो बालक वर्ग में फ्रेंड्स 80 से 85 तक कोस्टन्स ठीक होने चाहिए बालक वर्ग में और महिला वर्ग की बात करें तो 75 से 80 के बीच में हमारे सवाल ठीक होने चाहिए फिर नेक्स बात करते हैं फ्रेंड्स हम स्टी वर्ग की स्टी के टेगरी में क से 95 नंबर ओफ कोश्चन हमारे ठीक होने चाहिए और इसी में ऐसी की महीला वर्ग की बात करें तो 85 से 90 के बीच में हमारे सवाल ठीक होने चाहिए अब बात करते हैं फ्रेंट्स EWS वर्ग की अन्य पिछ सोरी EWS की बात करें तो बालक वर्ग में जो मेरिट जाएगी फ्रेंट्स हमारी 95 से 100 कोश्चन हमारे ठीक होने चाहिए और इसी EWS में हम महीला वर्ग की बात करें फ्रेंट्स तो 90 से 95 तक सवाल ठीक होने पर हमारा सेलेक्शन होने की चांसिज हैं OBC की बात करते हैं तो फ्रेंट्स OBC में अगर बालक वर्ग की बात करें तो 95 से 100 कोश्चन हमारे सही होने जरूरी हैं और महीला वर्ग की बात करते हैं तो फ्रेंट्स 90 से 95 के बीच में सवाल ठीक होने चाहिए तो फ्रेंट्स अब बात करते हैं सामाने जनरल केटेगरी की तो जनरल केटेगरी में फ्रेंट्स अगर बालक वर्ग की बात करें तो हमारा बोईज में 100,2,1,0,5 100-105 के questions हमारे ठीक होने चाहिए और अगर महीला वर्ग की बात करते हैं तो फ्रेंड्स 95 से 100 questions हमारे ठीक होने चाहिए तो फ्रेंड्स कैसी लगे आपको हमारे वीडियो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके एक्जाम में कितने questions ठीक हुए हैं थेंक यू